हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में सबसे पहले एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन दिख रहा होगा। अब यहाँ पे देखिए, ये कैंडल क्या है? ये कैंडल है आपका dragonfly doji कैंडल। दूसरा ये वाला कैंडल है आपका gravestone doji कैंडल। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, देखिए ये दोनों इंडिविजुअल कैंडल के बारे में आपने पहले बहुत सुना होगा और बहुत सारे वीडियो भी देखा होगा। जब ये आपका डाउन ट्रेंड में फॉर्म होता है, उसके बाद मार्केट आपका रिवर्सल लेता है, ऊपर की तरफ जाता है। अगर आपका मार्केट ऊपर जा रहा है, उसके बाद आपका ग्रेवस्टोन फॉर्म होता है, तो इसके बाद मार्केट आपका रिवर्सल लेता है, ये नीचे की तरफ जाता है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको कुछ अलग बताने जा रहा हूँ। अगर आपका ये दोनों कैंडल एक साथ फॉर्म हो जाए, यानी आपका सबसे पहले dragonfly doji candle form हुआ, उसके बाद आपका gravestone doji फॉर्म हो गया बैक टू बैक, तब आप क्या करोगे? हो गया दिमाग सुन, लुल बन गए। ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, आपको इंडिविजुअल दोनों कैंडल बताएगा। लेकिन कई बार दोनों कैंडल एक साथ बन जाता है, तब आप किसको फॉलो करोगे? पहले वाले को फॉलो करोगे या जो दूसरा वाला फॉर्म हुआ उसको फॉलो करोगे? किसकी बात मानोगे? क्योंकि दोनों आपका बैक टू बैक आ रहा है। या नहीं तो पहले आपका ग्रेवस्टोन बन गया और उसके बाद आपका ड्रैगन फ्लाई बन गया, तो अब किसकी बात मानोगे? और ऐसा बहुत बार होता, मैं आपको कई एग्जांपल बताऊंगा जिसमें ये दोनों कैंडल आपको बैक टू बैक फॉर्म होता हुआ दिखा, वो भी अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड दोनों में ये कैंडल आपको बैक टू बैक फॉर्म होता हुआ दिखा। तो ये चीज़ आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। सारे लोग आपको बुकिश लैंग्वेज बताएंगे, लेकिन जो बुक से हटके रियल मार्केट में जो आपको सिचुएशन देखने को मिलता वो मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में। इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये सब खोजने में रिसर्च वर्क अच्छा खासा लगता है। चलिए चार्ट पे चलते हैं और ये दोनों पैटर्न को आइडेंटिफाई करते हैं और इसके बेसिस पे हमें चार्ट में क्या डिसीजंस लेना उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे अब हम गैरवेयर टेक्निकल का डेली चार्ट है उस पर हम आए हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पहला है ये क्या है, ये आपका बना है gravestone doji, जो कि मैंने आपको पिक्चर में दिखाया था। उसके बाद नेक्स्ट क्या बना है, नेक्स्ट आप देख सकते हैं ये मिलता जुलता बना आपका dragonfly doji, यानी यहाँ पे आपका दोनों कैंडल बैक टू बैक बना है। अब आप क्या करोगे, आपका दिमाग तो सुन्न हो गया होगा क्योंकि ये दोनों पैटर्न आपने पहले एक साथ देखा ही नहीं होगा, दोनों को अलग-अलग देखा होगा। लेकिन यहाँ पे चार्ट पे आपको मैं और भी कई एग्जांपल दिखाऊंगा, निफ्टी बैंक निफ्टी में भी दिखाऊंगा, बहुत मेजर स्टॉक्स में भी देखने को मिलेगा, निफ्टी 50 वाले स्टॉक्स में भी देखने को मिलेगा, ये दोनों पैटर्न आपको एक साथ बनता हुआ दिखा। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, इसके बाद क्या डिसीजन लेना, सब मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये चीज़ आप शायद पहली बार देख रहे होंगे कि आपका ग्रेवस्टोन ड्रैगन फ्लाई दोनों बैक टू बैक बन गया। तो यहाँ पे आप किसकी बात मानोगे, उसके ऊपर आएंगे। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे एक और एग्जांपल बताना चाहूँगा। तो बैंक निफ्टी में अगर आप देखो तो ये आपका एग्जैक्ट तो नहीं, लेकिन मिलता जुलता आपका कैसा है, dragonfly doji जैसा है, जिसको हम शॉर्ट में डीडी लिख देते हैं। और ये जो है दूसरा आपका, ये कैसा है, ये आपका gravestone doji जैसा है, यानी दोनों आपका बैक टू बैक फॉर्म हुआ है। और यहाँ पे आप इसको भी gravestone doji के रूप में ही कंसिडर कर सकते हो, back to back same candle दो फॉर्म हुआ है। तो यहाँ पे हम किसको कंसिडर करेंगे, किसकी बात मानेंगे, पहले वाले का या दूसरे वाले का, या दोनों को मिक्स्ड लेके चलेंगे? तो वो हम समझते हैं। चलिए एक एक करके वापस से हम पहले वाले पे आना चाहेंगे। अब यहाँ पे देखिए इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है वो आप समझ लीजिए, फिर इसके बाद आप क्या डिसीजंस लोगे खुद समझ में आ जाएगा। ये दोनों फॉर्म होता है तो इसके बाद आप क्या करोगे खुद समझ में आ जाएगा। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझिए। अब यहाँ पे देखिए बायर्स यहाँ से प्राइस को ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले जा रहे हैं। अब क्या हुआ, ये लेवल आपका रेजिस्टेंस जोन बन गया, यानी इसके ऊपर आपके सेलर्स हावी थे, यानी यहाँ पे बायर्स अच्छे खासे अपसाइड की तरफ चल रहे हैं। अब जैसे ही सेलर्स के एरिया में पहुंचे हैं उसके बाद क्या हुआ, बायर्स कमजोर हुआ। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, उससे आप खुद को और ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे। सपोज that आपका किसी लड़के के साथ झगड़ा हो गया जो कि दूसरे एरिया में रहता है, तो आप अपने दोस्त को एक साथ जमा किए और पहुंचे उससे लड़ाई करने, उसको मारने दूसरे एरिया में। लेकिन जब आप उसके एरिया में पहुंचते हो तो देखते हो कि पीछे आपका कोई दोस्त है ही नहीं, आप अकेले पड़ गए। तो क्या करोगे वहाँ पे, समझदार होगे तो वहाँ से क्या करोगे, भागोगे। तो वही सिचुएशन यहाँ पे हुआ है, बायर्स एक साथ चले हैं, ऊपर की तरफ निकले हैं, लेकिन यहाँ पे आते ही बायर्स ने साथ छोड़ दिया। तो जैसे ही देखा कि बायर्स कमजोर पड़ गए, बहुत सारे बायर्स ने साथ छोड़ दिया, वो क्या किए, वो यहाँ से भागे हैं, भाग के अपने एरिया में आए। तो क्या हुआ, यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि सेलर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर लिया, यानी सेलर्स का पूरा दबदबा रहा। अब दोबारा क्या करोगे, अब अगर वापस से आपको उनको मारना ही मारना, उनको हराना ही है, तो क्या करोगे, अब आप वैसे दोस्त को सिलेक्ट करोगे जो कि वहाँ पे भागे ना, जो कि पहले से ज़्यादा मजबूत हो, यानी अब आप तैयारी करके जाओगे ताकि हमें वापस नहीं लौटना है। तो क्या करोगे, और आप और ताकत जमा करोगे और ताकत के साथ वहाँ पे जाओगे लड़ाई करने। तो वही चीज़ हुआ है, यहाँ पे देखिए अगला कैंडल वही फॉर्म हुआ है, वो ऐसे बायर्स को सिलेक्ट किए जिनमें स्ट्रेंथ था, जिनमें दम था, उसके बाद वो और ऊपर की तरफ गए और इसको टेक ओवर कर लिया। मतलब आप वापस से गए, उसको हरा दिया और उससे आगे और आप निकल गए दूसरे मोहल्ले में चले गए। मतलब यहाँ पे आपने सेलर्स को हरा दिया। मतलब क्या हुआ, ये जो कैंडल है ये अब क्या बन गया, जो विनर कैंडल था वो लूजर कैंडल बन गया और ये बन गया विनर कैंडल। तो अब लोग किसकी बात मानेंगे, आपकी बात मानेंगे या फिर जिनको आपने हराया उसकी बात मानेंगे? आप विनर हो, लोग आपको फॉलो करेंगे, आपकी बात ज़्यादा मानेंगे। तो यहाँ पे वही चीज़ हुआ है। अब मार्केट आगे किसको फॉलो करेगा, ये जीता है तो मार्केट इसी को फॉलो करेगा, यानी ये आपका ड्रैगन फ्लाई बना है, यानी ड्रैगन फ्लाई का कैसा साइन होता है, पॉजिटिव साइन होता है, और gravestone का साइन निगेटिव होता है। तो निगेटिव वाला तो लूजर है, लूजर की बात वैसे भी दुनिया में कोई नहीं मानता, हमेशा विनर की बात ही मानता है।
तो देखिए इसके बाद पॉजिटिव साइन दे रहा, मार्केट कैसे रिएक्ट किया, मार्केट आपका ऊपर की तरफ गया है। तो यहाँ पे अगर आपको सिंपल शब्दों में समझना, दो कैंडल फॉर्म होता है, तो जो लास्ट वाला कैंडल फॉर्म हुआ है उसको आपको पकड़ना है और उसके अकॉर्डिंग मार्केट आपका रिएक्ट करेगा। तो यहाँ पे चलिए हम कुछ और एग्जांपल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम बैंक निफ्टी में आते हैं, देख सकते हैं बैंक निफ्टी का भी डेली चार्ट है। अब यहाँ पे भी हमें सेम सिचुएशन देखने को मिला है। यहाँ पे आपका ड्रैगन फ्लाई बना, मतलब पहले बायर्स ने अपना स्ट्रेंथ दिखाया, लेकिन उसके बाद ग्रेव स्टोन बन गया, मतलब बायर्स के स्ट्रेंथ को ओवरकम करते हुए इसने ग्रेव स्टोन बनाया, मतलब जो बायर्स था वो अब कमजोर हो गया। बायर्स यहाँ पे क्या बन गया, बायर्स यहाँ पे लूजर बन गया, और विनर कौन बना, विनर ये बना, मतलब सेलर्स विनर बना, यानी इसका साइन क्या है, निगेटिव साइन है। तो यहाँ पे दूसरा कैंडल क्या है, ग्रेव स्टोन। ग्रेव स्टोन का साइन क्या होता है, निगेटिव, मतलब ग्रेव स्टोन के बाद मार्केट नीचे गिरता है, और उसके बाद देखिए ग्रेव स्टोन बना, मार्केट आपका नीचे की तरफ गिरा। मतलब मार्केट किसको फॉलो कर रहा है, मार्केट हमेशा विनर्स को फॉलो करता है, जो मजबूत रहता है उसको फॉलो करता है, और वही हुआ है, मजबूत को फॉलो करते हुए मार्केट नीचे की तरफ गिरा है। तो मैंने आपको बोला ही था, जब ये दो कैंडल बने, सेकेंड वाला जो भी कैंडल हो, पहले वाले को छोड़ देना, जो सेकेंड वाला कैंडल बने उसका जो भी कैरेक्टर होता है उसके अकॉर्डिंग मार्केट आपका रिएक्ट करेगा। और एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, सिप्ला का एग्जांपल भी देख सकते हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ड्रैगन फ्लाई ग्रेव स्टोन, थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर निकला, वेस्टर्न जोन के पास आते ही मार्केट गिरा और अच्छा खासा नीचे की तरफ गिरा, यानी मार्केट ग्रेव स्टोन के अकॉर्डिंग रिएक्ट किया, ड्रैगन फ्लाई के अकॉर्डिंग रिएक्ट नहीं किया है। तो यहाँ पे मल्टीपल एग्जांपल है, आप मल्टीपल एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हो। ये सिचुएशन एक बार नहीं बनता, बहुतों बार बनता है और बहुतों बार इसका सामना आपके साथ हुआ होगा, शायद आपने ध्यान नहीं दिया होगा, यानी तो दोनों कैंडल को आइडेंटिफाई नहीं किया होगा। यहाँ पे देखिए ये आपका देवी स्लैब है, यहाँ पे भी फॉर्म हुआ है gravestone, dragonfly, dragonfly positive, gravestone negative. पहले वाले का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, इसका इंपॉर्टेंस है। उसके बाद मार्केट आपका ऊपर की तरफ निकला है। अगला और एग्जांपल देख लीजिए, एशियन पेंट्स निफ्टी फिफ्टी का जबरदस्त stocks, gravestone, dragonfly, dragonfly को फॉलो करते हुए मार्केट आपका ऊपर की तरफ गया। यहाँ पे कम ऊपर की तरफ गया, यानी लगभग एक से दो परसेंट ही ऊपर गया, लेकिन अल्टीमेटली ऊपर तो गया है। जो लास्ट कैंडल बना उसको तो रिस्पेक्ट करते हुए ऊपर की तरफ गया, इसके बाद और कुछ रीजन हो सकता है जिसके कारण प्राइस गिरा हो, लेकिन आपका ऊपर की तरफ तो गया है। बस हमें ये देखना ऊपर की तरफ गया है या नहीं गया। इसके बाद मार्केट का डायरेक्शन कैसा होगा वो हमें फाइंड करना है। एक और स्टॉक्स में देख सकते हैं, यहाँ पे भी ड्रैगन फ्लाई ग्रेव स्टोन जैसा मिलता जुलता एग्जैक्ट तो नहीं है, लेकिन प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है। तो अगर ये दो कैंडल एक साथ फॉर्म होता है तो इसके बेसिस पे ट्रेड क्या लोगे, अल्टीमेटली हमारा गोल क्या होता है, ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में कैसे हेल्प करेगा। तो आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि इसके बेसिस पे आप ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे ले सकते हो, वो आप तो समझ ही गए होंगे, फिर भी मैं बता देता हूँ। अगर ये दो कैंडल एक साथ बनता है, आपको देखना लास्ट वाला कैंडल कौन सा, लास्ट वाला कैंडल अगर पॉजिटिव है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेल साइड की तरफ नहीं जाना, यानी पहला अगर आप सेल करके जो गलती कर सकते हो तो वो गलती आपको अवॉइड करना है, यानी जो आपको लॉस हो सकता था वो लॉस से आप बच सकते हो। दूसरा, उसके बाद आप ड्रैगन फ्लाई बनाए तो मार्केट ऊपर की तरफ निकलेगा, उसके बाद आप यहाँ पे बाई करके अपना प्रॉफिट बना सकते हो। सिमिलरली बैंक निफ्टी का एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मार्केट पॉजिटिव मोमेंटम है, उसके बाद थोड़ा सा गिरा है, फिर आपका ड्रैगन फ्लाई बना है, इसके बाद अगला ही ग्रेव स्टोन बन गया। मतलब अब इसके बाद आप डिसीजन इजीली ले सकते हो कि मार्केट कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा। तो जो लोग यहाँ पे बाई करके ट्रैप हो सकते थे उस ट्रैप से आप बच जाओगे। उसके बाद मार्केट नीचे गिरे, आपको आइडिया है, तो फिर आप यहाँ पे सेल करके थोड़ा बहुत प्रॉफिट आप कमा सकते हो। तो इसके बेसिस पे इंट्राडे कॉल लेना डिफिकल्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे हम डेली चार्ट देख रहे हैं और जब ये कैंडल डेली चार्ट में बनता है तभी इसका कोई इंपॉर्टेंस होता है। अवोली चार्ट या फिर उससे नीचे के चार्ट में बनता है तो फिर ये उतना क्रेडिबल कैंडल नहीं रह जाता है। इसलिए यहाँ पे हम इसको डेली चार्ट में ही देखेंगे। इसके बेसिस पे आप वीकली ऑप्शंस ट्रेड ले सकते हो, या नहीं तो डिलीवरी में अगर आप ट्रेड लेते हो तो वो ट्रेड भी आप ले सकते हो। तो देख सकते हैं उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है, ग्रेव स्टोन बना तो प्राइस नीचे की तरफ ही जाएगा। इस, इस तरीके से ये दोनों कैंडल जब बनता है तो आपके ट्रेडिंग डिसीजंस में भी हेल्प करेगा, ये आपके एक्यूरेसी को इंक्रीज कर सकता है, ट्रैप से बचा सकता है, प्रॉफिट बना के दे सकता है। सो उम्मीद करते होंगे कि यूनिक कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।